हेलो एवरीबॉडी, सभी साथियों को राम राम, नमस्ते, हाय, हेलो, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों HTET परीक्षा की तिथि घोषित कर दी गई थी, एग्ज़ाम डेट आ गई थी 21 नवंबर और 22 नवंबर। अब दोस्तों ये एग्ज़ाम डेट बदल दी गई है। यदि आप जाना चाहते हैं क्यों एग्ज़ाम डेट बदली गई है और क्या पूरा इसका मैटर रहा है, यदि आप जाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका साथी राजेश, स्वागत करता हूं इस वीडियो में और आपके अपने YouTube channel knowledge TV desi taau पर। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? इस चैनल पर हर रोज़ आपके लिए एक या दो वीडियो जॉब या जॉब से जुड़ी जानकारी पर मैं लेके आता रहता हूं, जो आपके लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल ज़रूर होती है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके मिस ना हो। तो दोस्तों अब देख लेते हैं HTET एग्जाम के बारे में। दोस्तों ये साल में दो बार कंडक्ट करवा जाता है, आप सभी को पता होगा। इसमें भारी मात्रा में सिक्योरिटी की ज़रूरत रहती है क्योंकि इस एग्ज़ाम को जो क्वालिफाई करता है उसको एक सर्टिफिकेट मिलता है और उस सर्टिफिकेट के बेस पर ही आगे कोई कोई टीचर की भर्ती आती है तो उस टीचर के लिए अप्लाई कर पाता है। यानी कि ये एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए यहाँ पे इसमें नकल ना हो, इस तरह की चीज़ें हमें आ, सरकार को करनी पड़ती है, बोर्ड को करनी पड़ती है। HBSE बोर्ड, जो HBSE बोर्ड है, इस HTET एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाता है और इस बार की जो एग्ज़ाम डेट दी थी वो इक्कीस नवंबर और बाईस नवंबर रख दी गई थी, लेकिन अभी तक फॉर्म शुरू नहीं हुए थे। तो दोस्तों यहाँ पर एग्ज़ाम डेट अब बदल दी गई है और ये जो बदलने का बयान है ये HBSE के जो चेयरमैन साहब हैं उन्होंने दिया है। ठीक है, आप यहाँ पे देखेंगे HTET exam postponed big news, तो परीक्षा स्थगित हो गई है, ये तो आपने देख लिया है। आगे देखिए क्यों वजह, किस वजह से हुई है। और ये है HBSE के चेयरमैन साहब, इन्होंने ये बताया है, कल इन्होंने ये स्टेटमेंट दी थी, यहाँ पर आप पढ़ लीजिए। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। हरियाणा अध्यापक पात्रता परीक्षा जो कि 21 नवंबर और 22 नवंबर को होनी निश्चित की गई थी, लेकिन किन्हीं कारणों से अभी परीक्षा पोस्टपोन कर दी गई है। पूरी जानकारी आपको इस पोस्ट में मिलने वाली है। बताना चाहूँगा कि हरियाणा अध्यापक पात्रता परीक्षा साल में दो बार आयोजित की जाती है। यह परीक्षा हरियाणा स्कूल एजुकेशन बोर्ड की तरफ से आयोजित करवाई जाती है और HBSE के चेयरमैन साहब ने यह बताई है कि हरियाणा अध्यापक पात्रता परीक्षा के के परीक्षा जो 21 और 22 नवंबर को निर्धारित की गई थी, अब उसको पुलिस कर्मियों की वजह से स्थगित कर दिया जा रहा है, क्योंकि अभी त्योहारों का सीज़न है और कोरोना से बचाव के लिए पुलिस कर्मियों को त्योहारों में अलग अलग जगह पर तैनात किया जाएगा ताकि सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा जाए और कोरोना का कोरोना को फैलने से रोका जाए। त्योहारों का सीधा असर पड़ा है इस एग्ज़ाम पर। बता दें, इस मंथ नवंबर में दिवाली जैसे बड़े त्यौहार आ रहे हैं, जिससे पुलिसकर्मियों छुट्टियों पर रहेंगे। वह त्योहारों में बाजारों में व अन्य स्थलों पर पुलिसकर्मियों की तैनाती की जाएगी, जिससे कि कोरोना वायरस के नियमों का पालन करवाया जा सके। ऐसे में हरियाणा अध्यापक पात्रता परीक्षा को लेकर जो सेंटर बनाए जाएंगे वहां पर पुलिसकर्मियों की ड्यूटी लगाई जाती है, जिससे कि नकल पर अंकुश लगाया जा सके। लेकिन त्योहारों के इस सीजन पर <clears throat> पुलिस की अन्य कार्यों में ड्यूटी लगेगी, वह वहाँ पे बिजी रहेंगे, इसलिए यह परीक्षाएं इस बार इन डेट में, इन तिथियों में निर्धारित नहीं की जाएगी। नई तिथि की घोषणा जल्द होगी। हालांकि अभी तक नई परीक्षा तिथि घोषित नहीं की गई है। पहले यह परीक्षा 21 और 22 नवंबर को होनी थी, शनिवार रविवार को, लेकिन पुलिसकर्मियों की तैनाती में कमी होने के कारण इसको पोस्टपोन कर दिया गया है और जल्द ही नई तिथि की घोषणा ऑफिशियल वेबसाइट पर की जाएगी। तो दोस्तों ये एक अपडेट थी HTET का, जो बच्चे इंतजार कर रहे थे उन्हें अब थोड़ा और इंतजार करना पड़ेगा कि उनका एग्जाम कब होगा। तो अभी के लिए फ़िलहाल जो सूचना आई थी वह मैंने आपको बता दी कि अब आपका जो एग्ज़ाम है 21 और 22 नवंबर को नहीं होगा। नई जो एग्ज़ाम डेट होगी वो आपको तुरंत प्रभाव से जैसे भी होगी जल्द ही आपके सामने बता दी जाएगी। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।